दोस्तों, आज का पौधा हमारा जेट प्लांट का पौधा है। तो इस तपती हुई गर्मी में अगर आपके जेट प्लांट में ग्रोथ नहीं हो रही है, पत्तियाँ पीली होकर नीचे गिर रही हैं, पौधा आपका घना भी नहीं है, साथ ही साथ गर्मी की वजह से आपका पौधा मुरझाया सा लग रहा है, तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करूँगी कि आपको ऐसा कौन सी फर्टिलाइज़र अपने पौधे को देना है जिससे कि गर्मी में आपका पौधा ग्रोथ करे, साथ में हरा भरा भी बना रहे। इसी के साथ में पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए आपको किस तरीके से पौधे के लिए मिट्टी को तैयार करना है और कटिंग को किस तरीके से लगाना है। साथ ही साथ मई जून की तेज़ गर्मी में आपको अपने जेट प्लांट के पौधे की देखभाल किस तरीके से करनी है अच्छी ग्रोथ के लिए। तो चलिए फिर आगे वीडियो में देखते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करती हूँ। सबसे पहले जान लेते हैं कि अचानक से जेट प्लांट की पत्तियाँ पीली होकर नीचे क्यों गिरने लगती हैं। तो पत्तियों के पीले होकर नीचे गिरने की कई कारण होते हैं, जैसे कि कभी मौसम का उतार चढ़ाव होता है या फिर कभी पौधे को ज़्यादा पानी मिल जाता है या कम पानी पौधे को मिलता है, कभी पौधे की पत्तियों पर कीड़े लग जाते हैं या फिर ज़्यादा गर्मी जब पड़ती है तब पौधे की ग्रोथ रुक सी जाती है, जिसकी वजह से पत्तियाँ पीली होकर नीचे गिरने लगती हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, गर्मी के मौसम में सभी प्रकार के पौधों को बहुत जल्दी जल्दी अपना भोजन बनाना पड़ता है, जिसके कारण पानी के साथ साथ मिट्टी के सभी पोषक तत्व बाहर निकलते रहते हैं और उस मिट्टी में पोषक तत्वों की काफ़ी कमी हो जाती है और वो मिट्टी एल्कलाइन हो जाती है, जिसके कारण कि पौधे की रूट्स मिट्टी के पोषक तत्वों को अच्छे से पौधे के सभी भागों में नहीं पहुंचा पाती हैं और जिसका कारण होता है कि पत्तियां पीली होकर पोषक तत्वों के न मिलने की वजह से पौधे से नीचे गिरने लगती हैं। ये भी एक मेन वजह होती है जेट प्लांट के साथ में कि पौधे को पूरा न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा है, जिस कारण इसकी पत्तियां पीली होकर नीचे गिर रही हैं। तो दोस्तों, जेट प्लांट एक काफ़ी हार्डी पौधा है और इसकी ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़ती है। ये पौधा एक सकुलेंट पौधा है और इसकी पत्तियों में ही इसका खाना स्टोर रहता है। साथ में इस पौधे को बहुत आसानी से एक छोटी सी कटिंग के द्वारा पानी में भी ग्रो किया जा सकता है और मिट्टी में तो बहुत आसानी से ये पौधा ग्रो हो जाता है। दोस्तों, जेट प्लांट के पौधे को या जेट प्लांट की कटिंग को जब भी आप मिट्टी में लगाएं और आप चाहते हैं कि हमारा पौधा अच्छी तरीके से ग्रोथ करे तथा लंबे समय तक किसी तरीके की कोई उसमें प्रॉब्लम ना आए, तो उसके लिए जब भी आप मिट्टी तैयार करें तो उसमें 50 परसेंट आप बगीचे की साफ़ मिट्टी ले लें और उसमें 25 परसेंट आप बालू यानी कि जो रिवर का सैंड होता है उसको मिला लें। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप लीफ कंपोस्ट को भी यहाँ पर मिला सकते हैं, इसकी वजह से भी मिट्टी काफ़ी भुरभुरी हो जाएगी। इसके अलावा आप इसमें गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट खाद को भी बचे हुए परसेंट में मिलाकर जो मिट्टी आपकी तैयार होती है उस मिट्टी में अगर आप अपने जेट प्लांट को लगाते हैं तो आपके पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी, पत्तियाँ भी नहीं पीली होंगी, साथ में पौधा लंबे समय तक आपका स्वस्थ भी बना रहेगा। दोस्तों, अगर आपके जेट प्लांट की ग्रोथ नहीं हो रही है तो उसके पीछे सबसे बड़ा कारण होता है कि पौधे को पूरी तरीके से धूप नहीं मिल रही है, क्योंकि जेट प्लांट के पौधे को कम से कम चार से पाँच घंटे की सुबह और शाम की धूप बहुत ज़रूरी होती है। जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, उस समय जेट प्लांट को दिन की धूप नहीं दिखाई जाती है, क्योंकि अगर इसको दिन की धूप दिखा दी जाती है तो आपने देखा होगा कि जेट प्लांट की पत्तियों के किनारे के भाग लाल पड़ने लगते हैं। इसलिए आप अपने जेट प्लांट के पौधे से अच्छी ग्रोथ लेने के लिए कम से कम उसको चार से पाँच घंटे की धूप ज़रूर दिखाएँ। दोस्तों, जेट प्लांट के लिए अगर पानी की बात करी जाए तो जेट प्लांट एक सकुलेंट प्लांट है और जितने भी सकुलेंट प्लांट होते हैं उन सभी के तनों में और पत्तियों में पानी स्टोर रहता है और वो अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसका इस्तेमाल करते हैं। और जब इनको पानी की ज़रूरत होती है तो इनकी पत्तियाँ नीचे की तरफ झुक जाती हैं। तो जेट प्लांट पे भी आप ध्यान दें कि जब पानी की ज़रूरत होगी पौधे को तो इसकी पत्तियाँ हल्की सी झुकी और डल सी आपको दिखाई देंगी, तभी आप पौधे को पानी दें, क्योंकि जेट प्लांट के पौधे को अगर ज़्यादा पानी मिल जाता है तो इसकी जड़ें गल जाती हैं, जिसकी वजह से पौधा ख़राब हो जाता है या फिर पत्तियां पीली होकर नीचे गिरने लगती हैं। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कि जेट प्लांट को कौन सी ऐसी फर्टिलाइज़र देनी चाहिए जिससे कि जेट प्लांट ग्रोथ करे, साथ में हरा भरा भी बना रहे। तो जो आज मैं आपको फर्टिलाइज़र बताने जा रही हूँ वो आपको अपने किचन में ही मिल जाएगी, क्योंकि जेट प्लांट का पौधा एक पत्तियों वाला पौधा है और जितने भी पत्तियों वाले पौधे होते हैं उन सभी पौधों को नाइट्रोजन की काफ़ी ज़रूरत पड़ती है। इसलिए चाय की पत्ती का आज मैं यहाँ पर इस्तेमाल करूँगी, क्योंकि चाय की पत्ती में चार परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है। इसके अलावा और भी इसमें बहुत से पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों, टेनिन नामक इसमें एक एसिड भी पाया जाता है, जिसका जब पौधे पर इस्तेमाल किया जाता है तो पौधे की जड़ों में कोई बीमारी नहीं लगती है, साथ में जो नई पत्तियां निकलती हैं वो काफ़ी चमकदार होकर निकलती हैं। दोस्तों, इसको इस्तेमाल पौधे पर करने के लिए सबसे पहले अगर आपका पौधा आठ इंच के गमले में लगा हुआ है तो आप एक छोटा चम्मच फ्रेश चाय की पत्ती को ले लें और गमले की मिट्टी में अच्छी तरीके से मिला दें। और अगर आप फ्रेश चाय की पत्ती की जगह यूज़ करी हुई चाय की पत्ती का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो चाय की पत्ती आपकी काफ़ी अच्छी तरीके से धो के सूखी हुई होनी चाहिए।
उसके बाद आपने जितनी फ्रेश चाय की पत्ती ली है उसकी जस्ट ट्रिपल आपको लेनी है, यानी कि अगर एक चम्मच आपने फ्रेश चाय की पत्ती ली है तो तीन चम्मच आपको यूज़ करी हुई चाय की पत्ती का वहाँ पर इस्तेमाल करना होगा। क्योंकि जब चाय बना ली जाती है तो लगभग सत्तर परसेंट जो चाय की पत्ती के पोषक तत्व होते हैं वो बनी हुई चाय में आ जाते हैं। जो बचे हुए तीस परसेंट होते हैं वो यूज़ करी हुई चाय की पत्ती में रह जाते हैं। तो इसलिए तीन गुना आपको यूज़ करी हुई चाय की पत्ती को मिलाना होता है किसी भी पौधे में। दूसरा फ़ायदा चाय की पत्ती डालने से जेड प्लांट को मिलता है कि जेड प्लांट के पौधे को भुरभुरी यानी कि पोरस मिट्टी काफ़ी पसंद है और जब चाय की पत्ती उसमें डाली जाती है तो ये मिट्टी को भुरभुरी बना देती है, जिसकी वजह से जेड प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छे से होती है। तो दोस्तों, चाय की पत्ती को आप लिक्विड रूप में भी अपने जेड प्लांट के पौधों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस्तेमाल करने के लिए आप चाय की पत्ती को 24 घंटे के लिए पानी में भिगो कर छोड़ दें और उसके बाद फिर बिना छने हुए अपने जेड प्लांट के पौधों में डालें। तो आप रिजल्ट के रूप में देखेंगे कि आपका जेड प्लांट का पौधा काफ़ी हरा भरा घना हो गया है। साथ में जो उसकी पत्तियां पीली होकर नीचे गिर रही हैं वो पत्तियों का पीला होकर नीचे गिरना भी बंद हो जाएगा। तो इसको आप महीने में एक बार सिर्फ अपने पौधों पर देना है और आपको रिजल्ट के रूप में पौधों में अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करिएगा। मिलती हूँ किसी अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए दोस्तों हैप्पी गार्डनिंग।